जय जगन्नाथ। आज का टॉपिक है koi tadap raha hai हर लम्हे में आपका साथ पाने के लिए। तो क्या है इस पर्सन के दिल के जज्बात और क्या हो रही है उनके dilkihalat, ये जानने की कोशिश करेंगे आज की रीडिंग से। ओरेकल में से लेंगे पांच कार्ड्स, लव ओरेकल में से भी लेंगे पांच कार्ड्स और टैरो में से लेंगे सात मैसेजेस। तो शुरुआत करते हैं हम कार्ड शफल करके। पहले शुरुआत करेंगे हम टैरो से। पहला जो कार्ड है वो है सिक्स ऑफ वैंड्स का। फायर साइन एरीज, लियो या सैजिटेरियस सक्सेस हासिल करना चाहते हैं। जैसे अगर इन्हें दिल से फील हो रहा है कि आपको पाना यही इनके लिए जीत हासिल करने जैसा है, तो आप समझ सकते हैं कि आपके बारे में ये कितना पैशनेटली सोचते होंगे या सोचती हूँ कि ये ऑरेंज कलर का जो फ्लैग दिखाई दे रहा है वो रिप्रेजेंट करता है सैक्रेड चक्र को। तो कहीं ना कहीं दिल में ढेर सारा पैशन है आपके लिए, यानी कि ऐसे जज्बात हैं जो सिर्फ और सिर्फ आप ही समझ सकते हैं और किसी को ये बता नहीं सकते। इस तरह की एनर्जी में आपको लेके ये सोचते हैं और शायद आपके सामने ये जज्बात रिवील भी करना चाहते हैं। फिर है two of wands, fire sign Aries, Leo या फिर सैजिटेरियस हो सकता है।
आप दोनों में कोई छोटी मोटी लड़ाई हुई है या फिर छोटा सा झगड़ा हुआ है और उस झगड़े की वजह से शायद थोड़ी सी बातचीत बंद है और यही वजह है कि उनको भी पता है कि आप भी उनको मिस कर रहे होंगे जैसे ये आपको मिस कर रहे हैं। इस लड़ाई को ये यहीं पे ख़त्म करना चाहते हैं, यानी कि आपके सामने शायद सरेंडर करना चाहते हैं, अपनी गलती हो सकता है मानना चाहते हैं या फिर आपको मनाना चाहते हैं और शायद इसीलिए उनको एहसास हो रहा है कि इनके लिए आपका साथ पाना कितना ज़्यादा ज़रूरी होता है इनके दिल की खुशी के लिए। फिर है eight of wheels, earth sign, Taurus, Virgo या फिर कैप्रिकॉर्न। जैसे यहाँ पे व्हील्स जो है वो ऊपर की तरफ लटकी हुई है और ये पर्सन किसी एक व्हील के ऊपर काम कर रहा है, वैसे ही आपके पर्सन शायद अपने दिल की ख्वाहिश पूरी करना चाहते हैं, यानी कि बाकी की ख्वाहिशें तो इन्होंने ऑलमोस्ट अपनी ज़िंदगी में जो चाहा है वो हासिल किया है, लेकिन ये जो ख्वाहिश है जैसे आपको पाना, उसके ऊपर ये काम करना चाहते हैं और शायद राइट नाउ आपको मनाने का इन्होंने ठान लिया है, जिसकी वजह से इनके दिलो दिमाग में कुछ प्लान चल रहा है, उसके ऊपर शायद ये कुछ काम कर रहे हैं, यानी कि आपके दिल को खुशी में बदल देना चाहते हैं और शायद आपके लिए कोई सरप्राइज भी प्लान कर रहे हैं, ऐसा भी आप कह सकते हैं। फिर है जस्टिस, लिब्रा का कार्ड है, आपका या उनका साइन हो सकता है, तो कम्युनिकेशन काफ़ी ज़्यादा मिस कर रहे हैं, आपके साथ शायद बातचीत नहीं हो रही और ये रूबरू आपसे मिलके ये सब अपने दिल के जज्बात आपके सामने रिवील करना चाहते हैं, आपको शायद जी भर के देखना चाहते हैं और यही वजह है कि इस तरह से तड़प रहे हैं आपका साथ पाने के लिए। फिर है seven of wands, fire sign, Aries, Leo या फिर सैजिटेरियस। अब तक शायद ये पर्सन अपने आप को काफ़ी ज़्यादा रूल्स एंड रिस्ट्रिक्शंस में बंधा बंधा हुआ महसूस कर रहे थे। घर की कुछ जिम्मेदारियां थी या फिर घर वाले क्या सोचेंगे, लोग क्या सोचेंगे, ये क्या सोचेगा, वो क्या सोचेगा, इस तरह की बातें शायद काफ़ी ज़्यादा सोसाइटी को लेके ये सोच रहे थे। लेकिन अब जब बात आती है खुद इनके पैशन की या फिर अपने जज्बातों की, तब ये उन सब बाउंड्रीज को क्रॉस करके आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं और शायद आपको बताना चाहते हैं कि कुछ रूल्स ब्रेक करने के बारे में इनके दिलो दिमाग में शायद कुछ चल रहा है, जो बातें बता के आपको शायद पता चलेगा कि ये कितना ज़्यादा तड़प रहे हैं आपके लिए। फिर है द डेविल, जैसा कि मैंने अभी कहा था हमारे रीडिंग का ही टॉपिक है। कैप्रिकॉर्न का साइन है आपका या उनका साइन हो सकता है। आपके प्यार में उनको लग रहा है जैसे ये दिन ब दिन जलते जा रहे हैं, तड़प रहे हैं और इस प्यार की अग्नि को आपके अलावा कोई नहीं समझ सकता, यानी कि जब तक ये आपसे मिलेंगे नहीं इनका ये गुस्सा भी शायद शांत नहीं होने वाला और साथ ही साथ इनके दिल में जो पैशन है वो भी दिन ब दिन बहुत ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है, जिसकी वजह से इन्हें ज़रूरत है वो सब बातें आपसे शेयर करने की। फिर है page of swords, air sign, Gemini, Libra या फिर एक्वेरियस। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं तूफान जैसा कुछ माहौल है और ये पर्सन तलवार से उस तूफान का सामना करने की तैयारी कर रहा है, वैसे ही शायद इनको लग रहा है कि आप दोनों के बीच में जो लड़ाई हो चुकी है, अगर कुछ लोगों की बहस हुई है तो उस बहस का ये सामना कैसे करेंगे, कैसे अपने आप को डिफेंड करेंगे, क्या जवाब देंगे, उसका ये प्रिपरेशन कर रहे हैं। और उनको समझ में नहीं आ रहा है कि शायद जब भी वो आपको देखते हैं या आप उनके सामने आ जाते हैं तो शायद ये जो भी सोचते हैं या प्लान करते हैं वो सब बातें ये भूल जाते हैं, जिसकी वजह से कुछ और ही बन जाता है और यहाँ पे ये ऐसा होने नहीं देना चाहते। फिर है लेट गो और लेट्स गो. तो आपको बताना चाहते हैं कि जो कुछ भी हुआ है उन बातों को लेट गो करते हैं, यानी कि अगर कोई किसी के ऊपर नाराज़ है तो आपसे कहना चाहते हैं कि उस नाराज़गी को छोड़ देना चाहिए और लेट्स गो, यानी कि शायद कहीं पे आपको डेट पे वगैरह ले जाने का इनका मन है या फिर आप दोनों का कोई फेवरेट रेस्टोरेंट है तो मे बी वहाँ पे आपको डिनर डेट के लिए ले जाने के बारे में ये सोच रहे हैं। फिर है मूडी, काफ़ी ज़्यादा आपकी याद आ रही है, आपको मिस कर रहे हैं, जिसकी वजह से आप कह सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा मूडी फील कर रहे हैं, उनको खुद अपने मूड हैंडल करना नहीं आ रहा। फिर है स्पीचलेस, क्या करे क्या ना करे ये समझ में नहीं आ रहा और बातें तो शेयर करनी है जो रिगार्डिंग है उनके अपने पैशन के जज्बातों से रिलेटेड, वो बातें कहने से काफ़ी ज़्यादा ये खुद को रोक रहे हैं और वही जो उनकी सोच है वही स्पीचलेस उनको बना रही है। यानी कि दिल में तो ढेर सारा है बातचीत करने को, लेकिन जैसे कहते हैं ना कि किसी को भी कुछ भी बोलने से पहले सोच समझ के उस बात का मतलब क्या निकलता है ये सोचना चाहिए। वैसे ही ये हर एक बात का मतलब निकाल के उस बात को लेके सोच रहे हैं कि मुझे ये कहना भी चाहिए या नहीं कहना चाहिए। फिर है ट्राई हॉबी, तो आपके साथ थोड़ा वक्त बिताना चाहते हैं। हो सकता है आप दोनों की कोई फेवरेट ऐसी हॉबी है जिसको लेके ये आपको मनाना चाहते हैं कि चलो अगर मे बी आपको कहीं पे फूड टेस्टिंग वगैरह का शौक़ है तो ये वहाँ पे जाना चाहते हैं, अगर मूवीज़ वगैरह देखने का शौक़ है तो मे बी मूवीज़ के लिए बुलाना चाहते हैं, लेकिन आपके साथ ऐसा वक्त बिताना चाहते हैं कि आपको लगे कि ये पर्सन ने आपके लिए अपनी ज़िंदगी में से थोड़ा वक्त निकाला है। फिर है इमोशंस इवेपोरेटेड, तो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो रहे हैं और उसके बिल्कुल ऊपर ये मूडीनेस का कार्ड भी आया है, तो आपकी याद भी आ रही है, लेकिन सिर्फ आपसे फ़ोन पे बात करके इनका मन नहीं भरने वाला, क्योंकि ये आपके साथ वक्त बिताना चाहते हैं, आपको अपने दिल के जज्बात बताना चाहते हैं और उनके दिल में कई सारे ऐसे एहसास हैं जो वो चाहते हैं कि आप उन बातों को समझें और शायद आपसे मिलके वो सब बातें क्लियर करना चाहते हैं। अब देखते हैं बाकी के कार्ड्स क्या बताते हैं। उन्हें लगता है वो आपसे बहुत प्यार करते हैं क्योंकि आप you are my best friend with benefits, तो कहीं ना कहीं friends with friend with benefits ऐसा भी आपके साथ वो रिश्ता अब तक काउंट करते आए हैं, यानी कि जब भी अपने फ़ायदे की कुछ बात हो या फिर थोड़ा सेल्फिश भी हो सकता है ये पर्सन, यानी कि जब उनको फ्री टाइम मिलता है तो शायद ये आपको बहुत ज़्यादा याद करते हैं या फिर उनको आप ही की याद आती है कि ये पर्सन तो मेरे लिए टाइम निकाल ही लेगा। तो ऐसा ही वो कई सारी बार शायद खुद को इम्पोर्टेंस देते हुए मे भी आपको निगलेक्ट कर चुके हैं पास में, और अब राइट नाउ उनको समझ में आने लगा है कि दिन ब दिन आप उनकी ज़िंदगी में कितनी ज़्यादा प्रायोरिटी बनते चले जा रहे हैं। फिर है we have so many ridiculous nicknames. तो शायद आप दोनों ने भी एक दूसरे के लिए कई सारे ऐसे नाम एक दूसरे के लिए सोच के रखे हैं या फिर बुलाया या भी है एक दूसरे को, वो सब बातें ये याद करते रहते हैं और भले ही गुस्से में भी सही, लेकिन किसी ने अगर किसी को कुछ बोल दिया था, कुछ ऐसा कहा था, तो वो भी उन्होंने उन्हीं निकनेम्स में जोड़ दिया है और ख़ुद को यही समझा रहे हैं कि बिना प्यार के तो ऐसे कोई भी किसी को भला क्यों कहेगा। तो शायद वही सब यादें हैं जो उनको तकलीफ़ दे रही है और इसीलिए ये मिलना चाहते हैं आपसे। फिर है I love the way and no you will never give up on me. तो उन्हें पता है कि आप गिव अप करने वाले पर्सन में से बिल्कुल भी नहीं है, यानी कि भले ही इनकी आपके साथ अगर बातचीत भी नहीं हो रही तो भी अगर आपने इस पर्सन को अपना माना है तो आप इस रिश्ते से बाहर निकलने की कोशिश नहीं करेंगे, इस बात को लेके भी वो श्योर है और शायद इसीलिए ये रूबरू आपसे मिलना चाहते हैं। फिर है वो आपसे प्यार करते हैं क्योंकि you truly believe in me, तो आप उनके ऊपर भरोसा करते हैं, ये बात वो जानते हैं और शायद आपको मिलके उसी भरोसे के बलबूते पे कुछ समझाना चाहते हैं या फिर और भी आपका जो विश्वास है वो गहरा करने के लिए अपनी तरफ से कुछ और इमोशंस एक्सप्रेस करना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर आपको भी लगता था कि ये फ्रेंड विद बेनिफिट ऐसा ही सिर्फ आपको काउंट कर रहा है, तो maybe you are more than friend, या फिर अगर इन्होंने कमिटमेंट नहीं दिया है तो अब शायद ये सीरियसली आपको लेके कुछ सोच रहे हैं या कुछ फैसला कर रहे हैं और वो सब बातें शायद आपसे शेयर करना चाहते हैं। और फाइनल कार्ड है you always make me laugh. तो जैसा कि अभी हमने देखा ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा मूडी बन रहे हैं, उन, उनके मूड स्विंग्स हो रहे हैं और साथ ही साथ उन्हें अकेलापन भी बहुत ज़्यादा महसूस हो रहा है और उन्हें ज़रूरत है रिलैक्स होने की। और कहीं ना कहीं जब बात आती है दिल से हंसने की तो उन्हें एहसास होता है कि आप ही हैं जिनके साथ वो दिल से मुस्कुरा पाते हैं, या फिर जो भी आप दोनों एक दूसरे के साथ वक्त बिताते हैं वो उनके लिए बेस्ट टाइम रहता है। और इसीलिए ये चाहते हैं कि रिलैक्स हो, थोड़ा सा हंसना और रिलैक्स होना भी चाहते हैं और साथ ही साथ अपने दिल के जज्बातों को भी रिवील करना चाहते हैं। बाकी तो आपके लिए ये प्यार को लेके अभी आप कह सकते हैं कि पहले इतना शायद सीरियसली नहीं सोचते थे, लेकिन अब बहुत ज़्यादा प्यार के सीरियसनेस को सोचने लगे हैं और शायद इसलिए ये इस तरह से आपके साथ वक्त बिताने के लिए तड़प रहे हैं। तो ये था आज का रीडिंग, मिलेंगे नेक्स्ट रीडिंग में।